नमश्कार मेरे पियारे दोस्तों मैं हूँ आपका हो शेफ धिरज आज इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं उन छे चीजों के बारे में जो कि आपको किसी भी कॉलीज में नहींuccी शिखाई जी हां यह सच्चाई है हमें college में जो भी सिखाये जाता है वो होते हमारे hard skills जो कि हमें काम आते हैं एक job को पाने के लिए पर अगर हम उस field में extended level तक सफलता चाहते हैं हम चाहते हैं कि उस field के अंदर हमें कुछ अजूबा ही कर दें तो हमें इन 6 चीजों के बारे में पता होना चाहिए जो कि college में नहीं सिखाई जाती है even यह सारी चीज़े सिर्फ उनहीं लोगों को realize हो पाती है life में जो कि बहुत ज्यादा success हासिल कर लेते हैं और जो भी मैंने साथ यह सारी चीज़े शेयर करना ताकि आप भी अपनी life में success हासिल कर पाओ तो चलिए start करते हैं सबसे पहले यहां पर है how to accept failure हम लोगों को failure को accept करना आना चाहिए छोटी सी कोई विफलता मिल जाती है दो मईन तक नौकरी नहीं मिली या कि कोई आयच्चम के जो exams होते हैं उससे पहले competitive exams होते हैं उसको clear नहीं कर पाया कोई trial में fail हो गया एक बार job के ले गया किसी ने reject कर दिया food trial fail हो गया तो हम लोग ठक के हार के बैठ जाते और हमें नहीं सिखाया जाता है कि अगर हमारे सामने यह situations आती हैं तो हम उसको किस प्रकार से tackle करें किस प्रकार से उसका debt के सामना करें आप life में जो भी कर रहे हैं अच्छा कर रहे हैं बुरा कर रहे हैं या तो अगर आपके सामने कोई भी problems आती है या तो आप sacrifice कर लेते हैं और जैसी life चल रही है वैसी चलने लग जाते हैं पर वहीं अगर आप बार बार उठते हो गिरते हो उठते हो तो आपको सफलता ज़रूर मिलती है इवन अगर मैं अपनी बात करूँ मैं भी लाइफ में इतनी भार आप बोल सकते हूं अनसकस्वल हुआ हूं या मुझे उस चीज में काम्या भी नहीं मिली जो मैं करना चाहता था या कोई जॉब हो या कुछ उठी है क्योंकि जब भी आगे बढ़ेंगे 10 लोग आपकी टांग खीशने आ जाएंगे पर 11 भी बार आप भाई उठ गए तो फिर आप संजीव कुपरू बन जाओगे या फिर विकास खन्दा बन जाओगे या कोई भी एक बड़ा बिस्समें वहीं नहीं तो अगर आपन जिन्दगी के साथ sacrifice हो गया जो 95% इस दुनिया में लोग कर रहे हो आप भी उस category के अंदर आ चुके हो दूसरा point यहां पर आता है how to find a passion अपने passion को कैसे ढूंडे passion एक वो बिमारी है जिसको पता चल गई तो उस बिमारी ने आपको जिन्दगी में सब कुछ दे दिया है अब जाके समझाया कि actual में वेवेरा वो passion था और जो मैं अब यहां पर वही आप लोगों को deliver कर रहा हूं वही चीज़े मुझे एक life में success हां से दे रही है या मुझे success के path पे ले जा रही है तो आपको अपना passion ढूंड़ना भी आना चाहिए एक जैपैनिक एक आई करके एक है how to earn money and how to invest money how to earn money कैसा पैसे कैसे कमाएं और कैसे उसे invest करें अब जो भी चीज़े मैं आपको बता रहा हूं यह अगर आप देखेंगे एक तरीके से आपको success की तरफ ले जा रही है जब आपके पास success भी आती है आप अपने passion को भी ढूंद पारते हो failure से आप डिरते नहीं आप यह job देनी है job लेनी है यह करना है वो करना है पर अगर आप पैसा कमाते हो उसे कहां लगाते हो नहीं सिखाए जागा मेरे दोस्त अभी भी जिन लोगों ने मेरे साथ ship में job करी या मेरे साथ hotels में job करी जोकि मुझसे भी ज्यादा अच्छी position पे थे अभी उनकी position बिलक बढ़ती है तो हमको अपने पैसो को कहां लगाना चाहिए वो भी आना चाहिए जैसे कि मैं अपने पैसे अपने FDs में stock markets में real state में करता हूं तो हम सब चीजों हम सब को यह पता होना चाहिए पर school और college में कोई नहीं सिखाता है हमें यो कि बहुत ही जादा जरूरी है हमें इनके बारे में पता होना चाहिए हम लोग अपनी age कम समझ लेते हैं कि मेरी age कम है सीख के करूंगा अगर आप 17-18 साल के हो तो आपको यह सारी के सारी चीज़े आनी बहुत जादा जोरूरी है आनी के आपको धीरे-धीरे करके सीखनी है जैसे जैसे experience आपका बढ़ता जाए इसके बाद जो next point है वो होता है how to sell आप कैसे बेची आगर आप कहीं job ले भी जा रहे हैं तो आप अपने आपको बेचते हैं आप अपनी कला को बेचते हैं आप जो भी time वहाँ पर वैतीत कर रहे हैं आठ गंटा दस गंटा पूरे महिने उसके बदले में आपको पैसा मिल पर कहीं लोगों के questions रहते हैं कि मैं 10 साल से कहीं नौकरी कर रहा हूं मेरी तो तनका इतनी ही है वो तनका इतनी ही है क्योंकि आपको अपने आपको sell करना आजाएगा आपकी salaries भी बढ़ जाएंगी आप success भी life में हासिल कर पाओगे दूसरा अगर हम लोग यहाँ पर business करते ह हैं अभी अगर आप मुझे ही देखेंगे मैंने इस model को मैंने अपने इस YouTube के model को धीरे-धीरे करके कैसे business में पूरड अलग कर लिया है मैं अपने courses sell करता हूँ even अभी जैसे मेरी website भी है कुछ समय बाद देखेंगे कि आप मेरी खुद की app भी आ गई है वहाँ पर मैं अपन सारी प्रॉफरले चीजे आने चाहिए कैसे चीजों को बेचना है वो भी आपको आना चाहिए और जैसे कि कई सारी लोग मुझे इस तरीके से भी message आलते है आप अपनी किताबे sell करते हो उसका आपको क्या है आपको यूटूब पे कितना पैसा कमाते हो तो भाईया जो भी ह हम लोग काम कर रहे हैं उसमें हमने हिम्मत करिए करोना तो बात में हुआ है मैं करोना से पहले से ही सब कुछ छोड़ चाड़ के लगबग डेड़ साल से मैं वीडियो बना रहा हूं और मैं कंप्लेट्ली कॉंसेंट्रेट करके यहां पे बैठा हूं क्योंकि जब भी आपक कुछ नहीं चलता है और यहां पर तो मैं इतना भर भर के कॉंटेंट आप लोगों को यूटूब में देता हूं लोग अगर सोच लिए कि अगर मैं वैसा देना चाहूं तो कभी भी कोई नहीं दे पाएगा तो यह मेरा मानना है आपको अपनी चीजों को बेचना आना चाह इसके बाद जो next point है या आप second last point बोल सकते हैं वो है how to think हमें कैसे सोचना है दो प्रकार की thinking होती है negative होती है positive होती है तो most of the time हम लोग negative ही रहते हैं और हर चीजों में सिर्फ दुख तकलीफ और यही धूमने की कोशिश करते हैं मुझे भी रोज लगता है कि मेरी वीडियो नहीं चलती है कहां मुझे ज्यादा लोग देखते हैं आप लोग मुझे देखी रहे हो पर क्या मैं demotivated हो जाता हूं क्या मैं सोच लेता हूं कि कुछ और करने लग जाओं जी नहीं मैंने सोच लिया है मुझे यही करना है यही मुझे एक तरीके से बल देता है एक positive thinking देत हैं और जो सबसे last point है वो सबसे ज्यादा important है कि relationship, relationship से मतलब है आपके भाई, बहन, माता, पिता और दोस्त अब जब हम लोग starting करते हैं हमारे साथ, हमारे मा, बाप, भाई, बहन होते हैं और यह बात आप मान लीजिएगा सिर्फ इस दुनिया में आपके मा, माता, पिता वो आपके दोस्तों कुछ भी हो तो उनका कुछ ना कुछ स्वार्थ होगा ही बिना स्वार्थ के कोई आपसे नहीं जुड़ेगा हमें भी ये चीजे काफी समय बाद समझ आई मैं भी कई लोगों से दोखा का चुका हूँ वीडियो में देख रहे होंगे तो पता चलेगा उन के बाद आपके बाई बेहन आ जाते हैं बाकि इस दुनिया में जो भी आपसे जुड़ा हो सकता है कि वो आपसे रियली में आपको पसंद करता हो आपसे जुड़ा हो पर कहीं ना कहीं किसी ना किसी मोर पे आके सेम वो भी इस दुनिया में खो जाएगा और आपको रिलेश इंसान, एक successful इंसान बनना चाहते हैं और साथ-साथ मैं ये भी बोलूँगा कि इन चीजों को apply जरूर कीजेगा आपकी life में जो भी मैंने आपको 6 चीजे बताई और आप देखेंगे कि आप बहुत कुछ life में अचीव कर पाएं तो ये सारी चीजे आपको कभी भी किसी college में, किसी hotel management studio में कभी नहीं सिखाए जाएंगी, तो चलिए यही ताज के इस video का topic और इस video के अंदर, बाकि videos को जरूर शेर कीजेगा, आप लोग share नहीं करते हैं, अगर आप really मुझसे प्यार करते हैं, मेरी content को पसंद करते हैं, तो please videos को share कीजेगा, और channel को भी subscribe कर दीजेगा, ताकि जो नई videos होती हैं, वो आपकी पस पहले पहुँच जाएं, और वहाँ पर एक bell का icon होता न, वो भी आपको press कर देना है, कुछ भी questions हो, comments हो, फिर मिलेंगे, तो चलिए फिर मिलेंगे, एक नई videos में तब तक के लिए, join